कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल एजुकेशन विद Gaurav में। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं chemical bonding और उसका जो है हम Practice set जो है डिस्कस कर रहे थे। तो कल हमने कुछ क्वेश्चन जो है chemical bonding से रिलेटेड जो है दोस्तों डिस्कस किए और आज जो है उसी से आगे हम कुछ और क्वेश्चंस इसके अंदर डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है डिस्कशन होने वाला है दोस्तों, तो आप लोग बने रहिए मेरे साथ लास्ट तक और सारी की सारी जो चीज़ें जो है समझते हुए चलिए, क्वेश्चंस को खुद भी करते हुए चलिए ताकि आप, आपको अपनी तरफ से जो है सारी चीज़ें क्लियर होते हुए चलें। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और साथ के साथ शेयर भी कीजिए ताकि सभी बच्चों को ये पता चले कि यहाँ पर जो है क्लासेस चलती हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स चलिए हम शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। तो आज हम का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इसको ध्यान से। Two elements X and Y having have atomic numbers 17 and 19 respectively. The com-, composition of compound formed between X and Y will be. तो यहाँ पर देखिए दो एलिमेंट्स के जो एटॉमिक नंबर दिए हुए हैं 17 और 19। तो जो 17 होता है हम जानते हैं क्लोरीन का होता है और 19 किसका होता है, पोटेशियम का होता है। तो इन दोनों को देखकर आप अनुमान लगा सकते हैं फिर कि कौन सा जो है वो डोनर होगा, कौन सा एक्सेप्टर होगा। जाहिर सी बात है जो 17 वाला है वो एक्सेप्टर होगा तो उसको बाद में आना पड़ेगा और जो डोनर है उसको पहले आना पड़ेगा। तो मॉलिक्यूल किस टाइप का हो जाएगा, वाई एक्स टाइप का जो है मॉलिक्यूल हो जाएगा। तो जाहिर सी बात है इसके अंदर ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर होगा। ठीक है, क्योंकि जो उन्नीस वाला तत्व है यानी कि जो पोटेशियम है दोस्तों, उसकी जो टेंडेंसी है वो कैसी है, इलेक्ट्रॉन देने की है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास, which one of the following is a weak acid. इनमें से कौन सा अम्ल दुर्बल अम्ल है? तो फ्रेंड्स हम जानते हैं कि जो अम्ल है वो सबसे अच्छा अम्ल कौन सा होगा, वो अम्ल सबसे अच्छा होगा जो आसानी से H positive दे दे। तो इसमें सबसे कम आसानी से H positive कौन देना पसंद करेगा, तो जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा होगी। तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी है, आपकी, आपकी फ्लोरीन की होती है। तो इसलिए ये वाला जो मॉलिक्यूल है उसमें वो चाहेगा कि हाइड्रोजन को वो आसानी से ना दे, तो इस वजह से सबसे लीस्ट जो कहेंगे वीक एसिड हम कहेंगे इसको, या सबसे लीस्ट एसिड कहेंगे, वो दुर्बल अम्ल इसको कहेंगे। ठीक है, तो एच एफ यहाँ पर राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑर्डर कुछ इस प्रकार से होगा, सबसे कम जो है आपका एच एफ, फिर उसके बाद एच सी एल, फिर एच बी आर, फिर एच आई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, thermal stability of chlorides of alkali metals follow the order. तो ये सारे के सारे जो हमारे एल्कली मेटल्स हैं ऊपर से नीचे तक देख लिए लीजिए आप उनको, तो उनकी थर्मल स्टेबिलिटी का जो है क्रम बताना है कि क्या होगा। ठीक है, तो क्या क्रम होगा थर्मल स्टेबिलिटी का बताइए।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक चीज़ याद रखनी ज़रूरी है कि जो थर्मल स्टेबिलिटी होती है मॉलिक्यूल की वो डिपेंड करती है किसके ऊपर, लैटिस एनर्जी के ऊपर। और लैटिस एनर्जी जो है बड़े मॉलिक्यूल जैसे जैसे जो है हम ऊपर से नीचे की तरफ जाते हैं दोस्तों तो ये आपका बढ़ती हुई चली जाती है, यानी कि जो सबसे ऊपर वाला तत्व होगा उसका सबसे कम होगा, उसका मतलब जो एल क्लोराइड होगी उसकी जो थर्मल स्टेबिलिटी वो सबसे कम होगी, फिर उससे नीचे वाला उससे ज़्यादा सबसे और ज़्यादा होगा, फिर उससे और ज़्यादा होगा। यानी कि अब लिथियम से अगर हम सोडियम की तरफ जाते हैं और फिर उसके बाद पोटेशियम, फिर रूबिडियम, फिर सीजियम, तो यहाँ से ऊपर से नीचे की तरफ आने में हमें एल्कली मेटल्स में ये चीज़ देखने को मिलेगी कि जो आपका थर्मल स्टेबिलिटी है उसमें लगातार इंक्रीज हो रहा है, ठीक है ना, क्योंकि जो है लैटिस एनर्जी इंक्रीज हो रही है। तो इस हिसाब से हमारे पास जो क्रम सही होना चाहिए कौन सा होना चाहिए, देखिए सबसे जो कम है इसमें वो सबसे ऊपर वाला जो तत्व है यानी कि लिथियम का जो क्लोराइड्स है वो सबसे कम होना चाहिए। तो लिथियम का क्लोराइड आपका ये है फर्स्ट वाले में, लेकिन यहाँ पर तो ये सबसे ज़्यादा दिखा रखा है। सेकंड वाले में देखिए, हाँ सेकंड वाले में लिथियम का क्लोराइड सबसे कम है, फिर उसके बाद सोडियम, लेकिन इसमें तीसरा सीजियम हो गया तो ये गलत हो गया, सीजियम तो लास्ट में आना चाहिए था। फिर सी वाले को देखिए, लिथियम से सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम, तो यही यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें पूरा क्रम उसी प्रकार का है जिसमें ग्रुप मतलब ऊपर डाउन द ग्रुप जाने पर आपका इंक्रीज होता है। ओके, थर्मल स्टेबिलिटी ये बात याद रख लेना। आगे बढ़ते हैं next, the increasing order of covalency in A L B R three, M G B R two and N A B R is. तो सह संयोजकता यानी कि कोवैलेंसी के बढ़ने का क्रम क्या होगा। तो यहाँ पर तो आपके जैसे जैसे जो आपका साइज ऑफ कैटायन बढ़ता है ये, तो उस हिसाब से दोस्तों यहाँ पर कोवेलेंट, कोवेलेंट जो कैरेक्टर है वो भी इंक्रीज होता जाता है। तो यहाँ पर आप देखिए कि साइज ऑफ एटम कैसे बढ़ रहा है। तो सबसे छोटा जो साइज है इसमें मेरे ख्याल से तो वो किसका होना चाहिए, सबसे छोटा जो है आपका, हाँ ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे जो लोएस्ट मॉलिक्यूल है इसमें सोडियम है, फिर उसके बाद मैग्नीशियम है, फिर एल्यूमिनियम है, है ना। तो एल्यूमिनियम का जो कैटायन होगा ऑब्वियसली क्योंकि वो थ्री पॉजिटिव में है तो इसका मतलब जो उसका कैटायन का साइज होगा वो सबसे छोटा होगा, है ना, और इसके कारण से उसके जो है वो ग्रेटर कोवेलेंट कैरेक्टर उसके अंदर होगा। उसके बाद दूसरे नंबर पर जो है किसका होगा, मैग्नीशियम का, और तीसरे नंबर पर आपका किसका होगा, सोडियम का, समझ गए। तो इसका मतलब कहने का मतलब सिंपल सी बात है, the size of cation and the least the size of anion greater will be कोवेलेंट कैरेक्टर, समझ गए। तो कोवेलेंट जो कैरेक्टर है दोस्तों उस वो इंक्रीज होगा जबकि लीस्ट साइज ऑफ एनायन हो, ओके। और जो कैटायन है उसका साइज जितना बड़ा होता जाएगा, इसका मतलब उसमें से इतना इलेक्ट्रॉन जो है वो कम हो रहे हैं, इसका मतलब उसका जो कोवेलेंट कैरेक्टर है वो इंक्रीज होगा, ठीक है। तो ये आपका फैजान रूल के अंदर आता है दोस्तों, ये बात आप याद रख लेना। फैजान रूल जो है आप, मैं आपको अलग से भी पढ़ाऊँगा, तो फैजान रूल जो है आपका इससे भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़िए, फिलहाल आप इसमें ये क्रम याद रखना कि जो एन ए बी आर है उसका जो है सबसे ज़्यादा है, फिर M G B R two सबसे उसके बाद, और A L B R three जो है वो सबसे कम है। तो सबसे कम क्यों हुआ, क्योंकि जो एल्युमिनियम है उसकी अगर कैटायन का साइज़ देखें तो वो सबसे बड़ा है, और जितना बड़ा कैटायन का साइज़ होगा उतना जो है उसके अंदर उसका जो लीस्ट, जितना बड़ा जो है उसका कैटायन होगा उस उतना वो लीस्ट साइज हो जाएगा, ठीक है। तो इसके इस वजह से दोस्तों आपके जो कोवेलेंट कैरेक्टर है वो उतना ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, which one is the least basic oxide amongst B E O, M M E, M G O, C A O and B A O, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि ये सारे के सारे जो एलिमेंट्स हैं इसमें आप देख रहे होंगे मैग्नीशियम, कैल्शियम, बेरियम और आपके ये बेरिलियम, ये सब के सब आपके किस में आते हैं, एल्कली अर्थ मेटल यानी सेकंड ग्रुप के ही हैं आपके। सबसे ऊपर आपका क्या होता है, बेरिलियम होता है, फिर मैग्नीशियम होता है, फिर आपका कैल्शियम होता है, फिर स्ट्रॉन्शियम होता है और फिर आपका बेरियम होता है। तो अगर हम इसमें बात करें यानी कि एल्कली अर्थ मेटल्स की की बात करें तो अगर हम नीचे की तरफ जाते हैं तो बेसिक जो नेचर है वो क्या होता है, आ, इनके ऑक्साइड्स का इंक्रीज होता है, क्योंकि ये ऑक्साइड है सारे के सारे, है ना। तो इनके जो ऑक्साइड का जो बेसिक नेचर है दोस्तों वो नीचे की साइड जाने पर इंक्रीज होता है, डाउन द ग्रुप इंक्रीज होता है। तो उस हिसाब से जो है सबसे ऊपर जो है हमारे पास कौन होता है, बी ई यानी कि बेरिलियम का ऑक्साइड, तो उसका सबसे कम होना चाहिए। फिर उसके बाद दूसरे नंबर पर आपका मैग्नीशियम का होना चाहिए, तीसरे नंबर पर आपका कैल्शियम का होना चाहिए, फिर स्ट्रॉन्शियम, फिर बेरियम का। तो यहाँ पर पूछा हुआ है कि least basic oxide among these, तो लीस्ट बेसिक कौन सा हो जाएगा, जो सबसे ऊपर यानी कि बेरिलियम का ऑक्साइड होगा। तो ऑप्शन जो है यही वाला जो ऑप्शन है बेरिलियम ऑक्साइड वाला वो बिल्कुल ठीक होगा, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यानी कि डाउन द ग्रुप जाने के अंदर एल्कली अर्थ मेटल्स या एल्कली मेटल्स दोनों के अंदर ही उनके जो ऑक्साइड्स होते हैं उनका बेसिक नेचर इंक्रीज होता है, ये बात आपको याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित पर विचार कीजिए।
ठीक है, यहाँ पर देखिए क्या क्या एटम्स हैं आपके पास। ओ टू नेगेटिव है, एच टू ओ यानी वाटर है, एच थ्री ओ पॉजिटिव है, ओ एच नेगेटिव है। अब वो कह रहा है कि arrange these species in the increasing order of their acid strength using codes. तो यहाँ पर हमें बताना है कि एसिडिक जो स्ट्रेंथ है उसका जो बढ़ता हुआ क्रम क्या होगा, है ना। तो एसिडिक स्ट्रेंथ दोस्तों, जो एसिड होता है वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन पेयर को जो है एक्सेप्ट करने की जो है क्षमता होती है। लुईस एसिड जो है वही होते हैं, ठीक है ना। हाँ, जो लोन पेयर को बेसिकली एक्सेप्ट करें वही वही तो होते हैं, ठीक है। तो लोन पेयर जो एक्सेप्टर होते हैं वो आपके लुईस एसिड होते हैं। तो यहाँ पर हमें बात कर रहा है वो increasing order of their acidic strength. तो उस हिसाब से जो आपके पास सबसे जो लीस्ट एसिड होना चाहिए वो कौन सा होना चाहिए, क्योंकि जो ये जिसमें कि सबसे ज़्यादा नेगेटिव चार्ज होगा, तो सबसे ज़्यादा नेगेटिव आपके इसमें किसमें है, ऑक्सीजन के ऊपर, उसके अंदर और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन लेने की क्षमता नहीं है, दो नेगेटिव वो उसके पास ऑलरेडी हैं। तो इसका मतलब जो सबसे लीस्ट होगा वो ऑक्सीजन ही होना चाहिए। तो ऑक्सीजन किस किसमें है आपके, आपका ए एंड सी दोनों में है, फर्स्ट फर्स्ट जो है वो सबसे कम है। अब उसके बाद देखिए दूसरा वाले में ए में जो है वो सेकंड नंबर पे फोर को दिखा रखा है और सी में जो है वो टू को दिखा रखा है। तो इसका मतलब इसके बाद या तो फोर यानी या तो ओ एच होगा और या तो फिर आपका एच टू ओ होगा। तो अगर हम बात करें कि जो है एसिड के इंक्रीजिंग क्रम की बात करें तो जो नेगेटिव वाला आयन होगा वो क्या होगा, लीस्ट होता है हमेशा। तो इसका मतलब यहाँ पर एच टू ओ पे तो कोई चार्ज नहीं है, लेकिन ओ एच पे नेगेटिव है, तो इसलिए ओ एच सेकेंड नंबर पर होना चाहिए। तो इसका मतलब यहाँ पर राइट आंसर ए ही हो जाएगा, सीधे सीधा दो के माध्यम से ही हमें पता चल गया। बाकी तीसरा आपके पास तीसरे नंबर पर अगर बात करें तो एच टू ओ होना चाहिए। और फाइनली चूंकि ये पॉजिटिव वाला है तो ऑब्वियसली इसकी जो है इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने की जो है क्षमताएं होंगी, तो इसलिए ये सबसे ज़्यादा आपका अच्छा, इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे अच्छी हो जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों पहला, चौथा, दूसरा और तीसरा ये क्रम इसका कुछ इस प्रकार से होगा। ऑक्सीजन, फिर उसके बाद ओ एच नेगेटिव, फिर एच टू ओ, फिर एच थ्री ओ पॉजिटिव, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए अगेन है which of the following is a Lewis acid. तो अगेन वही क्वेश्चन है दोस्तों, लुईस एसिड इनमें से कौन है। तो लुईस एसिड कौन से कंपाउंड होते हैं जो इलेक्ट्रॉन पेयर यानी लोन पेयर को एक्सेप्ट करने की क्षमता रखते हैं। तो यहाँ पर एक्सेप्ट करने की क्षमता बेसिकली कौन रखेगा, जो क्या हो जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो वही एक्सेप्ट करना चाहेगा, यानी कि आपका पॉजिटिव चार्ज वाला। तो पॉजिटिव चार्ज वाला कौन दिख रहा है इसमें आपको, इसमें पॉजिटिव चार्ज वाला मुझे एक ही दिख रहा है, डी वाला ए जी पॉजिटिव, तो यही यहाँ पर लुईस एसिड है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, एसिड बेस की जो थ्योरी है वो हम पढ़ेंगे वैसे भी, और ऐसे भी आप खुद से भी इसको पढ़ सकते हैं, थ्योरेटिकल है। तीन चार जो है परिभाषाएं इसके अंदर आती हैं अलग अलग प्रकार की। जो पहले ओल्ड कॉन्सेप्ट था कि एच पॉजिटिव देने वाले जो हैं आपके एसिड कहलाएंगे, ओ एच नेगेटिव देने वाले आपके बेस कहलाएंगे। फिर उसके बाद जो मॉडर्न कॉन्सेप्ट आए हैं अलग अलग, वो तीन चार कॉन्सेप्ट वो सब आपको पता होना चाहिए। इलेक्ट्रॉन डोनेशन वाला कॉन्सेप्ट हो गया है ना, तो ये सब प्रोटॉन सॉरी प्रोटॉन एक्सेप्ट और प्रोटॉन डोनेशन वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which one of the following is an ionic compound. इसमें से आयनिक कौन सा है? B E C L two, B A C L two, B C L three और सी सी एल फोर। तो आप क्लियरली देख सकते हैं दोस्तों, इसमें आपका अगर हम बात करें आयनिक की तो कौन सा होगा? एन आयनिक कंपाउंड जिसके अंदर की दो आयंस क्लियरली बन रहे होंगे। अब देखिए यहाँ पर है तो दूसरा, हाँ सारे ही जो हैं इसमें चारों अगर देखें तो उसके अंदर इलेक्ट्रोनेगेटिव जो एटम है वो आपका कौन सा है, आपका क्लोरीन ही है। तो हम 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 बताना, अगर हमें बताना कि सबसे जो है आयनिक कंपाउंड कौन है तो हमें स्ट्रक्चर जो है इनका पता होना चाहिए। तो स्ट्रक्चर हमने B E C L two का तो कई बार बना दिया है, और इसके स्ट्रक्चर के अंदर हमने देखा है ये चीज़ कि जो बी है वो सेंट्रल मेटल है और सी एल और सी एल दो इसके आपके किससे कोवेलेंट बॉन्ड से जुड़े होते हैं, तो इसका मतलब ये आयनिक नहीं है। इसी प्रकार बी सी एल थ्री का स्ट्रक्चर हमने बनाया था, है ना, बी और उसके तीन तरफ से जो है कोवेलेंट बॉन्ड के माध्यम से जो है वो सी एल जुड़े होते हैं, तो ये भी आयनिक नहीं है। अगेन जो B A C L two है तो B A C L two को भी हमने जब स्ट्रक्चर बना के देखा तो आपका ये कुछ इसी प्रकार से आप, हाँ ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम B B A C L two को तोड़ के देखें, B A C L two है ना, तो ये आपका किस कैसे टूटेगा, B A barium two positive में टूट जाएगा, है ना, और उसके बाद टू सी एल नेगेटिव इस प्रकार से टूटेगा। इसका मतलब यही आपका आयनिक कंपाउंड है। बाकी सी सी एल फोर के अंदर भी हम जानते हैं यार, सी जो है और उसके जो है सी एल के चार बॉन्ड कुछ इस प्रकार से हम दिखा देते हैं, तो ये चारों ही कोवेलेंट हो गए, तो ये भी आपका आयनिक नहीं हुआ। तो B A C L two इसमें राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये आयनिक आयंस में टूट रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following has been arranged in increasing order of covalent character. तो यहाँ पर अगेन वही चीज़ पूछी गई है कि जो कोवेलेंट कैरेक्टर का इंक्रीजिंग ऑर्डर है वो बताइए। तो मैंने आपको इससे पहले भी बताया कि जैसे जैसे जो कैटायन पर जो है चार्ज बढ़ता जाता है, कोवेलेंट जो कैरेक्टर है बंद वो इंक्रीज होता जाता है। ठीक है, तो ये फेजान्स रूल के अंदर आता है दोस्तों कि larger the size, larger the charge on the cations, larger the covalent character of a molecule. तो यहाँ पर इसका मतलब जिसके अंदर सबसे कम जो है आपका कैटायन का चार्ज होगा उस वो सबसे लीस्ट होगा, फिर उसके बाद उससे बड़ा चार्ज, फिर बड़ा चार्ज। तो आप इसमें देख सकते हैं कि सबसे कम चार्ज वाला आपको कौन दिख रहा है इसमें, है ना, सबसे, सबसे बड़ा चार्ज वाला, सॉरी, तो इसमें जो सबसे, हाँ सबसे लीस्ट जो है आपके पास के पोटेशियम हुई, पोटेशियम ही होगा, है ना, पोटेशियम होता है, फिर कैल्शियम आपका 2 पॉजिटिव हो जाएगा, एल्युमिनियम 3 पॉजिटिव हो जाएगा और एसेंटीन जो है वो 4 पॉजिटिव हो जाएगा। तो क्रम जो है यही रहना चाहिए ऑप्शन फर्स्ट वाला, क्योंकि अगर हम पॉजिटिव आयंस की बात करें तो उसमें सबसे कम तो आपका जो सबसे बड़ा वाला है उसका जो है कोवेलेंट कैरेक्टर सबसे ज़्यादा होगा। तो एस एन में जो है आपका जो कैटायन है उसका साइज सबसे बड़ा होगा, तो कोवेलेंट कैरेक्टर इसी का सबसे ज़्यादा होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ये चीज़ आपको ये सारी याद रखनी है जो मैं बता रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए स्टेटमेंट है आपका, in aqueous solution boric acid behave as a monobasic acid and but not as a tribasic acid. देखो ये क्वेश्चन जो है इस लेसन से रिलेटेड नहीं है, इसको छोड़ देते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं सीधा। Two elements X and Y have atomic number 55 and 35 respectively. Molecular formula of the compound form, formed by chemical reaction between X and Y will be. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप जानते हैं यार कि जो आपका जो 35 है वो किसका होता है, ब्रोमीन का होता है ना, तो ब्रोमीन 35 होता है और ये एक किसके अंदर आता है, हेलोजन के अंदर आता है। तो हेलोजन की तो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने की कैपेसिटी होगी, तो इसका मतलब वाई तो बाद में आएगा। और 55 किस में आएगा, 54 जो है वो जीनॉन का होता है जो कि एक नोबल गैसेज है, और उसके बाद दोबारा हम किसमें आ जाते हैं, एस ब्लॉक में। इसका मतलब 55 जो है किसमें है, एस ब्लॉक के अंदर, तो इसका मतलब उसकी देने की टेंडेंसी होगी। तो जो एलिमेंट है, सॉरी जो आपका मॉलिक्यूल है वो एक्स वाई टाइप का होना चाहिए, तो इसका मतलब सी जो है राइट आंसर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए अगला है dipole moment is in is found in. तो इनमें से आपको बताना है कि डाइपोल मोमेंट जो है वो किस में पाया जाता है, सी ओ टू के अंदर, एच टू ओ के अंदर, सी एस टू के अंदर, एयर, नन ऑफ द, मतलब इनमें से कोई भी नहीं। तो अगर हम बात करें सी ओ टू मॉलिक्यूल की, तो सी ओ टू की जो स्ट्रक्चर है वो लीनियर होती है सी ओ टू, तो इसका मतलब ये आपस में एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे दोस्तों। तो इसमें तो डाइपोल मोमेंट ज़ीरो हो जाता है, है ना। और अगर हम बात करें सी एस टू, तो सी एस टू जो है ये भी अगेन एक लीनियर स्ट्रक्चर बनाता है इसी प्रकार से सी एस टू, है ना। तो इससे भी यहाँ पर इसका जो टोटल न्यूट्रल चार्ज है वो ज़ीरो हो जाता है, डाइपोल ज़ीरो हो जाता है। अब बचा एच टू ओ, तो एच टू ओ का जो मॉलिक्यूल है वो ड्यू टू लोन पेयर, आप जानते हैं कि इसकी जो ज्योमेट्री है वो बेंट शेप हो जाती है, है ना। तो बेंट शेप होने के कारण इसका जो बॉन्ड एंगल है वो भी डिक्रीज हो जाता है, 1054 के आसपास हो जाता है। और यहाँ पर इसकी वजह से आपका एक डाइपोल जो है वो बनता है, क्योंकि ये नेट डाइपोल इसका ज़ीरो नहीं होता है। ठीक है, तो इसीलिए जो है राइट आंसर आपका वाटर है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला देखिए next, which of the following compound is chemically inert. Chemically कौन सा इनर्ट है? तो आप देखिए S F four, S F two, S F six या S X E F two. तो कौन सा केमिकली इनर्ट होगा जिसमें कि भाई जो सेंट्रल मेटल है उसकी ऑलरेडी सारी जो वैलेंसी है वो भर चुकी होगी। तो सबसे सेंट्रल मेटल की सारी वैलेंसी किस में भर रही है, इस सी वाले में, है ना, क्योंकि एस जो है मैक्सिमम छः ही वैलेंसी दिखाता है और छः बॉन्ड उसने बना ही रखे हैं, तो इससे ज़्यादा तो वो दिखाएगा नहीं, तो इसीलिए सी जो है आपका न्यूट्रल केमिकली इनर्ट होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, अगला है आपके पास the anhydrate of H C I I O four acid is. तो बेसिकली जो एनहाइड्रेट होता है दोस्तों, अम्ल का जो एनहाइड्रेट होता है, एसिड का जो एनहाइड्रेट, वो कैसे बनता है, जब हम उसमें से वाटर को अलग कर देते हैं, है ना। तो जब हम उसमें से वाटर को निष्कासित करते हैं तो वो एनहाइड्रेट बन जाता है, है ना। तो बेसिकली अगर हम इसमें H C I O four में से वाटर को निकाल दें तो इनमें से कौन सा बनेगा, तो देखिए आप एच सी आई ओ, अरे ये क्या हो गया, H C I O four, अब इसमें से हमने वाटर को निकाल देना है एच टू ओ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसमें हम कैसे निकाल सकते हैं वाटर, क्योंकि एच टू ओ निकालना है हमें और एच तो यहाँ पर एक ही है मॉलिक्यूल के अंदर, तो ऐसा करते हैं इसको दो से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, हो गया। तब तो हो सकता है यहाँ पर जब दो से करेंगे तो ये पूरा दो से हो जाएगा ना, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर दो हाइड्रोजन अब निकल गए और दो से मल्टीप्लाई करने के बाद ये जो चार जो हैं ओ फोर थे ये टोटल कितने हो जाएंगे, आठ हो जाएंगे, है ना। तो एच टू ओ यानी कि दो तो ये निकल गए और आठ में से एक ये ऑक्सीजन निकल गया, तो अब आपके पास टोटल कितने बचे, है ना। तो आपके पास जो दोस्तों बचेगा वो कितना बचेगा, सी एल तो दो ही हैं क्योंकि हमने दो से मल्टीप्लाई किए तो दो सी एल बन गए थे, और ऑक्सीजन कितने बचे, सात बचे, है ना। तो कुल मिला के C L two O seven यही तो बचा। तो यहाँ पर राइट आंसर हो ऑप्शन डी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, समझ गए। तो बेसिकली एनहाइड्रेट क्या होते हैं कि जब हम एच टू ओ यानी कि वाटर को अलग कर लेते हैं तो उसके बाद जो बन, बनता है वो एसिड का एनहाइड्रेट कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, the ion with strongest polarization capacity is. तो आयन जिसकी सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट पोलराइजेशन कैपेसिटी, तो ये मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि आपने आपने क्या देखना होता है कि जो आ, टोटल जो चार्ज है वो किस पर जो है वो सबसे ज़्यादा है, तो जिस पे सबसे ज़्यादा है उसकी सबसे ज़्यादा पोलराइजिंग पावर होगी। तो सबसे ज़्यादा इस पर आपको चार्ज किस पर दिख रहा है यहाँ पर, तो फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा जो चार्ज है वो किस पर है आपका, अब यहाँ पर बेरियम टू पॉजिटिव है और कैल्शियम भी टू पॉजिटिव है, लेकिन आपका साइज़ भी मैटर करता है। तो साइज़ के हिसाब से देखें तो आपका आ, कौन सा होगा फिर, बेरियम का हो जाएगा आपका कितना होता है छप्पन, और कैल्शियम हाँ एक्चुअली में इसके लिए दोस्तों एक फार्मूला होता है, फार्मूला कुछ इस प्रकार से होता है कि जो पोलराइजेशन पावर है वो आयन पर टोटल जो चार्ज अपॉन आयन जो का आकार पे भी डिपेंड करता है। तो इसका मतलब ये जो पोलराइजेशन पावर है ये क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है साइज ऑफ एटम के, है ना, साइज ऑफ आयन के। तो अगर साइज ऑफ आयन जो है वो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, जैसे कि अगर इन दोनों में कंपेयर करूँ मैं तो साइज ऑफ आयन किसका बड़ा है, साइज ऑफ आयन अगर हम बात करें तो साइज़ के हिसाब से बेरियम जो है वो बड़ा है, कैल्शियम का तो बीस होता है। तो इसके हिसाब से जो है आपका जो ध्रुवण क्षमता है वो किसकी जो है वो ज़्यादा होनी चाहिए, तो जो साइज बड़ा है उसकी कम होनी चाहिए और जिसका साइज छोटा है उसकी ज़्यादा होनी चाहिए। तो साइज छोटा कैल्शियम का है तो इसीलिए यह राइट आंसर इसीलिए यहाँ पर सी है, ठीक है। तो ध्रुवण क्षमता आपको याद रखनी है, ध्रुवण क्षमता पोलराइजेशन पावर डिपेंड करती है किसके, आयन पर टोटल चार्ज। अब टोटल चार्ज हमने देख लिया वो तो बराबर है दो दो, लेकिन आयन का साइज भी मैटर करेगा जो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, which of the following compound does not contain peroxide bond. Peroxide bond कौन सा जो है कंपाउंड नहीं दिखाता। देखिए यहाँ पर कंपाउंड है P B O two, N N two O two, उसके बाद है एस आर ओ टू और फिर है आपके पास बी ए ओ टू। तो आपके पास ये चार चार मॉलिक्यूल्स दे रखे हैं, हमें बताना है कि इनमें से पेरोक्साइड जो है वो बेसिकली पेरोक्साइड बॉन्ड कौन सा नहीं दिखाता। पेरोक्साइड बॉन्ड होता है क्या दोस्तों, जब आपके पास आपने देखा होगा कि सिंगल बॉन्ड से दो ऑक्सीजन इस प्रकार से जुड़े होते हैं बीच में, तो आपके पास पेरोक्साइड बॉन्ड कौन सा दिखाएगा इसमें, तो आपका बाकी तो ये N A N A two O two जो है ये भी, हाँ ये भी आपका सोडियम पेरोक्साइड है। फिर ये एस आर ओ टू ये भी आपका स्ट्रोंशियम पेरोक्साइड है, और ये बी ए ओ टू ये आपका बेरियम पेरोक्साइड है। लेकिन यहाँ पर जो पी बी ओ टू है आपको दोस्तों, P B P B O two है ये जो है आपका ऑक्साइड है केवल, ठीक है, यानी कि जो पी बी है वो आपके दो ऑक्सीजन से सीधे सीधे जुड़ा होता है इस प्रकार से। तो दोस्तों ये ऑक्साइड है, ये एक पेरोक्साइड नहीं है, तो इसीलिए राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट है यहाँ पर, ठीक है। पेरोक्साइड में बेसिकली दो दो बॉन्ड जुड़े होते हैं इस प्रकार से। अभी आप आगे जो है स्ट्रक्चर देखेंगे हम किसी, जैसे कि आपके S two S two H two S two O eight का जो स्ट्रक्चर है वो आएगा आगे, तब आपको पता चल जाएगा पेरोक्साइड क्या होता है, जिसमें बेसिकली डबल ओ ऑक्सीजन जो एटम है वो सिंगल बॉन्ड से इस प्रकार से जुड़े होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं next, the observe dipole moment of H C L is one point zero three debye, the bond length is one point two seven five angstrom और ई यानी यानी कि जो चार्ज है वो दे रखा है four point eight into ten की पावर टेन की power minus ten E S U, E S U का मतलब होता है electrostatic unit. The percent, percent ionic character of H C L bond will be. तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये आपको परसेंट आयनिक करेक्टर निकालने के लिए एक बात याद रखनी है कि परसेंट आयनिक करेक्टर जो है वो इक्वल टू होता है किसके, जो म्यू यानी कि जो आपका डाइपोल मोमेंट है उसकी वैल्यू कौन सी वाली एक्सपेरिमेंटली जो नापी गई है, दूसरी जो म्यू आपकी थियोरेटिकली जो हमने कैलकुलेट की है और इंटू हंड्रेड, तो तब हम परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर को निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर ऑब्जर्व डाइपोल मोमेंट यानी कि जो एक्सपेरिमेंटली जो है एच सी एल की डाइपोल मोमेंट है वो तो दे रखी है हमारे पास one point zero three into debye. अब हमें, हमें कैलकुलेट करना है, तो कैलकुलेट करने के लिए दो चीज़ दे रखी है, बॉन्ड लेंथ दे रखी है और ई यानी कि चार्ज दे रखा है। तो फ्रेंड्स हमें एक फार्मूला याद रखना है कि जो अगर हमें एक्सपेरिमेंट मतलब थियोरेटिकली निकालना है तो जो म्यू की वैल्यू होती है वो किसके बराबर होती है, जो बॉन्ड लेंथ होता है, bond length, bond length into charge, इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन के बराबर। तो इसका मतलब ये इन दोनों की आप क्या करेंगे, आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे और वो जो वैल्यू आएगी वो आपकी म्यू की वैल्यू होगी थियोरेटिकली। कुछ इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर देखिए परसेंटेज आयनिक करेक्टर जो है म्यू एक्सपेरिमेंटली बल्क अपॉन म्यू आपका थियोरेटिकल जो निकाला गया है इंटू हंड्रेड। अब अगर हम इसको निकालें तो फोर पॉइंट ये किसके बराबर होता है, मैंने बता दिया आपको कि जो आपका बॉन्ड लेंथ है वो इंटू चार्ज, तो बॉन्ड लेंथ हमारे पास दे रखी है four point eight into ten की पावर माइनस टेन और आपके पास चार्ज भी ऑलरेडी हमारे पास दे रखा है, सॉरी बॉन्ड लेंथ आपके पास one point two seven five into ten की पावर माइनस टेन है। देखो ये एंगस्ट्रम में दे रखी है, एंगस्ट्रम को अगर ऐसे भी लिख सकते हैं टेन की पावर माइनस टेन, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये आपका कुल मिला के मल्टीप्लाई हो जाएंगे और ये निकल के आएगा six point one two debye, और जो हमारे पास एक्सपेरिमेंटली दे रखा है ऑलरेडी वो है वन पॉइंट थ्री डिबाई। तो इसलिए हम परसेंटेज आयनिक के लिए क्या करेंगे, one point three debye upon six point one two into hundred, यानी कि sixteen point one eight three जो परसेंट के बराबर ये आ गया। तो ये कैसा आया, जो हमारे पास म्यू की वैल्यू एक्सपेरिमेंटली दे रखी थी अपॉन जो हमने म्यू की वैल्यू कैलकुलेट करके निकाली into hundred. Okay, I hope आप समझ गए होंगे। आगे देखिए नेक्स्ट, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर वो पूछ रहा है पर सल, पर सी डी, पर सी ड्यू सल्फ्यूरिक एसिड, पेरी, पर डाई, पर di sulphuric acid sorry has the following bond. तो इसमें कौन सा, दो दोस्तों जो पर डाई सल्फ्यूरिक एसिड होता है वो बेसिकली किसके लिए कहा जाता है, उस, उसका जो फॉर्मूला होता है वो H two S two O eight होता है, ठीक है, H two S two S two O eight. तो इसमें बेसिकली होगा क्या कि जो एस सल्फर की जो ज्योमेट्री हमें बनानी है, हमें टोटल आठ ऑक्सीजन एटम जो है वो दिखाने हैं। तो वो कुछ इस प्रकार से होगा, दो सल्फर और इनके बीच में यहाँ पर दो ऑक्सीजन कुछ इस प्रकार से जुड़े होते हैं और यहाँ से एक सल्फर, फिर यहाँ पर ऊपर और ऊपर जो है नीचे दोनों साइड जो है इस पर यहाँ पर एक डबल बॉन्ड से जो है एक एक ऑक्सीजन जो है जुड़ा होता है और इधर से जो है एक ओ एच और यहाँ से भी एक ओ एच। तो इस प्रकार से S two S two O O eight होता है। तो बेसिकली जो है इसके अंदर यहाँ पर ये जो बॉन्ड है ओ ओ, इसको हम क्या कहते हैं, पेरोक्साइड बॉन्ड। तो वो कह रहा है कि इनमें से किसके अंदर जो है वो बॉन्ड होता है, निम्न में से कौन सा बॉन्ड। तो यहाँ पर देखिए जो ये बी वाला दिख रहा है आपको, ये क्या है, पेरोक्साइड बॉन्ड है और ये किसके अंदर है, पर डाई सल्फ्यूरिक एसिड के अंदर है। हमें अभी अभी हमने देखा स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होता है दोस्तों, कुछ इस प्रकार से होता है और ये जो बॉन्ड है ये आपका पेरोक्साइड बॉन्ड कहलाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपके पास the molecule having finite value of dipole moment. तो फाइनाइट वैल्यू डाइपोल मोमेंट की किसके अंदर होती है, बी एफ थ्री के अंदर, सी एच फोर के अंदर, सी सी एल फोर के अंदर या एस ओ टू के अंदर। तो यहाँ पर दोस्तों कहने का मतलब है कि कुछ एक निश्चित वैल्यू जो है डाइपोल मोमेंट की होती है किस मॉलिक्यूल के अंदर, वो कहना चाह रहा है। ठीक है, तो आप दे, अगर देखें इन मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री को, तो बी एफ थ्री को जब हम बना के देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि इसका जो नेट डाइपोल है वो ज़ीरो होता है। ऐसी सी एच फोर का भी जो है वो सिमेट्री होने के कारण ज़ीरो होता है। सी सी एल फोर भी चारों तरफ से सी एल जो है वो बराबर जो है वो आपके एक दूसरे को कैंसिल करते हैं। केवल एस ओ टू जो मॉलिक्यूल है वही ऐसा है जिसके एक निश्चित द्विध्रुव आघूर्ण उसके अंदर होता है। ठीक है, इसके अंदर एक पोलैरिटी होती है जिसके कारण से उसका जो मान है वो शून्य नहीं होता है, इसीलिए यहाँ पर जो नेट डाइपोल है वो केवल इस मॉलिक्यूल के अंदर होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगला है आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a molecule is completely ionized and each of the its lone pair bear a unit electronic charge, the dipole moment of ionic molecule will be. तो फ्रेंड्स इसके अंदर अगेन वही चीज़ पूछी गई है जो हमने पहले भी डिस्कस की थी कि इसके अंदर बेसिकली वो निकालना चाह रहा है कि डाइपोल मोमेंट आप निकालें। ठीक है, तो उसके लिए मैंने आपको बता ही दिया है कि जो चार्ज इंटू क्या होता है, डिस्टेंस होता है। म्यू का फॉर्मूला पहले भी हमने डिस्कस किया था। तो यहाँ पर आपके पास चार्ज दे रखा है four point eight into ten की पावर माइनस टेन इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट, और जो डिस्टेंस है या आर की वैल्यू है, यहाँ पर ये गलती से हो गया, ये one point four one into ten की power minus eight eight centimetre के बराबर दे रखा। तो इसको जब हम म्यू की वैल्यू निकालेंगे तो वो कुछ इस प्रकार से होगी, क्यू इंटू डी, यानी कि डी या आर बोल सकते हैं आप उसको। तो दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो कर लीजिए मल्टीप्लाई। जब इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से निकल के आएगा six point seven seven into ten की power minus eighteen electrostatic unit centimetre. तो इसको हम टेन की पावर माइनस एटीन को क्या हटा सकते हैं, उसकी जगह पर डिबाई लिख सकते हैं, क्योंकि जो है एक डिबाई की जो वैल्यू होती है वो किसके बराबर होती है दोस्तों, टेन की पावर माइनस एटीन के बराबर होती है, तो इसलिए इसको हटा दिया और six point seven seven debye के बराबर यानी डी के बराबर इसकी वैल्यू आ गई है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम म्यू की जो वैल्यू है कैलकुलेट कर सकते हैं अगर हमारे पास चार्ज दे रखा है और दूसरा उनका सेपरेशन जो बीच का है वो डिस्टेंस दे रखी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं next, amongst the following which has the highest solubility in water. तो इसमें वाटर में सबसे ज़्यादा सॉल्युबल कौन सा होगा, देखिए एन ओ टू है और ओ एच आपका ऑर्थो पोजीशन पे है, फिर आपके पास सेकेंड वाले में आपका एन ओ टू है और मेटा पोजीशन पे है, फिर तीसरे वाले में आपके पास एन ओ टू है, फिर पैरा पोजीशन पे है और डी में कोई भी नहीं है। अब आपको यहाँ पर बताना है दोस्तों कि which of the following है हाईएस्ट सॉल्युबिलिटी इन वाटर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये इसके जो ऊपर वाले बॉन्ड हो गए इनके अंदर कहीं ना कहीं क्या बन जाएगा, एक यहाँ पर एक हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने की संभावनाएं बन जाती हैं। तो इसीलिए जो सबसे सूटेबल यहाँ पर बनेगा वो कौन सा होगा, जो पैरा पोजीशन पे है, क्योंकि जो पैरा पोजीशन पे है उसके अंदर जो है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग की संभावना नहीं है, इस कारण से जो है ये क्या होगा, जल में अधिक जो है इसकी विलेयता शो करेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये आपका, हाँ ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट देखिए ये एक्सप्लेनेशन है कुछ, ये आप पढ़ लेना, मैं ग्रुप के अंदर डाल दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, which of the following has highest boiling point. तो सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट इनमें से किसका होगा, सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट उसका होगा जिसके अंदर क्या होगी, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग किस में दिख रही है आपको, इसमें बी वाले मॉलिक्यूल में, यानी कि जो आपका अल्कोहल है उसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है, इस कारण से उसका बीपी यानी बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट देखिए, the correct sequence of increasing covalence character is represent by. तो अगर हम कोवेलेंट इंक्रीजिंग जो कोवेलेंट कैरेक्टर है उसको रिप्रेजेंट करें तो उसका जो करेक्ट करेक्ट सीक्वेंस है वो क्या होगा, तो हमने पहले भी डिस्कस किया है कि जो बड़ा मॉलिक्यूल है उसका सबसे छोटा हो जाएगा, फिर उससे ठीक है, फिर उससे बड़ा, फिर हम्म तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका सबसे कम है आपका सोडियम। सोडियम का जो क्लोराइड है दोस्तों इसमें सबसे कम लक्षण है, फिर आपके पास लिथियम के क्लोराइड में और फिर बेरिलियम के क्लोराइड के अंदर सबसे ज़्यादा आपका कैरेक्टर होगा। वो कह रहा है कि increasing covalent character represent by, तो इंक्रीजिंग कोवेलेंट कैरेक्टर आपका डिपेंड करता है आपके किसके ऊपर, जो कैटायन है उसके ऊपर, चार्ज के ऊपर। तो अगर हम चार्ज के ऑर्डर को देखें अगर इन तीनों के अंदर, तो एन ए के अंदर तो हम जानते हैं सोडियम एक ही पॉजिटिव होता है। उसके बाद एल आई जो है वो अगर लिथियम की बात करें तो वन पॉजिटिव होता है, और बेरिलियम की बात करें तो ये टू पॉजिटिव होता है। तो सबसे ज़्यादा जो चार्ज है दोस्तों वो आपको किस में दिख रहा है, बेरिलियम में। तो इसी का जो क्लोराइड है उसको सबसे ज़्यादा कोवेलेंट करेक्टर शो करना चाहिए, तो सबसे ज़्यादा इसी के, इस कारण से मैंने इसका लिया है। फिर लिथियम का क्योंकि दो जो है चार्ज थे, और फिर उसके बाद सबसे कम सोडियम का क्योंकि उसमें एक ही पॉजिटिव चार्ज था, ठीक है। तो बेसिकली आपने देख लिया कि जो कोवेलेंट कैरेक्टर है वो कैसा कैसा हो रहा है, आपका जो पॉजिटिव आयन है, कैटायन है, उसकी साइज वो कितना बड़ा है उसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अगला है compound in which have a constitution of covalent bond and which are very hard are. तो यहाँ पर तो ये वैसा क्वेश्चन आ गया कुछ कि इसमें कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं और बहुत ज़्यादा हार्ड होता है ये। तो यहाँ पर जो सारे मटेरियल दिए हैं इसमें जो ये वाला है देखिए, जिसमें कि आपका डायमंड है, सिलिकॉन कार्बाइड है, तो ये दोनों ही आपने सुने ही होंगे कि काफ़ी जो है कठोर जो है तन कठोर जो है इसके कंपाउंड होते हैं, इनके अंदर बहुत ज़्यादा हार्ड बॉन्डिंग होती है। तो हीरा और आपका एस आई सी यानी कि silicon bromide, silicon carbon, silica carbon और तीसरा ये बी फोर सी, तो ये तीनों ही ऐसे कंपाउंड है दोस्तों, ठीक है। तो इनके अंदर जो है वो कोवेलेंट बॉन्ड और बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं, समझ लिए। आपने डायमंड का स्ट्रक्चर तो देखा ही होगा तो आप समझ जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, the dipole moment of H I is one point nine two debye and that of H C L is one point zero three debye. Which of the following interface inter inferences are correct. तो फ्रेंड्स यहाँ पर एच आई जो है का जो है डायपोल मोमेंट दे रखा है और एच सी एल के लिए भी दे रखा है, तो आपको बताना है कि कौन सा सही होगा। तो देखिए चारों ऑप्शन को देखिए ध्यान से। अब आपको देखिए दोनों एलिमेंट के अंदर जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, तो हम क्या कहेंगे कि जो बोथ एच सी एल और एच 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 एफ है वो क्या है, पोलराइज हैं अपने आप में, क्योंकि भाई एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, एक इलेक्ट्रोपॉजिटिव है। लेकिन यहाँ पर जो एच एफ है वो क्या होगा, मोर पोलराइज होगा। और ये ऑब्वियस सी बात है क्योंकि आप जानते हैं कि जो फ्लोरीन है वो सबसे ज़्यादा प्रबल जो है आपके इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो इसका मतलब वो ज़्यादा होगा ऑब्वियसली, तो इसलिए सीधे सीधे डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अगला देखिए, according to Fajans rule which of the following pair will favour the covalency. ठीक है, तो फैजान्स रूल के अंदर जो है वो कोवेलेंसी को कौन सा पेयर शेयर करेगा, आप ऑप्शन देखिए। नेक्स्ट है, तो यहाँ पर ये कुछ गड़बड़ हो गई क्वेश्चन के अंदर दोस्तों।
चलिए इसको छोड़िए, आगे क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट। अगला क्वेश्चन कह रहा है वो कि according to long Langmuir diborane has. तो डाइबोरेन का मैंने आपको कल ही बताया है कि डाइबोरेन का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार का होता है और डाइबोरेन के अंदर जो ये ऊपर और नीचे के दो बॉन्ड होते हैं इनको क्या कहते हैं, बनाना बॉन्ड कहा जाता है। तो यहीं पर जो ऑप्शन के अंदर ये पूछा गया तो ए ऑप्शन सही है कि जो डाइ डाइबोरेन है वो बनाना शेप स्ट्रक्चर बनाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे देखते हैं next question. A three centre bond is formed in, तो अगेन वही क्वेश्चन आ गया, डाइबोरेन है, साइक्लोप्रोपेन है, सिलेंस है, लिथियम हाइड्राइड। तो आंख बंद करके आप सीधे सीधे डाइबोरेन को मार सकते हैं। मैंने कल भी आपको बता दिया था कि थ्री सेंटर बॉन्ड इसके अंदर होते हैं, ये तीन सेंटर होते हैं और दो इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करता है तीन सेंटर के बीच में। तो three C two E bond के नाम से इसको जाना जाता है और इस प्रकार के दो बॉन्ड इसमें पाए जाते हैं। ठीक है, ये कुछ इस प्रकार से होता है। नेक्स्ट देखिए, according to L Pauling the expression for calculating the electronegative difference X A minus X B the two atoms A and B in a molecule is. तो यहाँ पर तो ये आपको याद ही करना पड़ेगा दोस्तों कि इसके लिए जो है फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा कि X A minus X B यानी कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के डिफरेंस के लिए जो एक्सप्रेशन दिया है पाउलिंग ने, तो उसमें उन्होंने X A minus X B को बताया किसके बराबर, zero point one zero one seven delta की पावर हाफ। ठीक है ना, तो ये राइट आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। जहाँ पर कि डेल्टा यानी कि जो चेंज होता है वो क्या है, बेसिकली आयनाइज आयनिक जो रेजोनेंस एनर्जी है वो है डेल्टा। ठीक है ना, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, high density of water than ice is due to. तो आइस की हाई डेंसिटी, वाटर की जो डेंसिटी है वो आइस से ज़्यादा होती है, किसके कारण से? तो पहला आपके पास हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंटरेक्शन, दूसरा डाइपोल डाइपोल, तीसरा डाइपोल इंड्यूस्ड इंड्यूस्ड डाइपोल। तो हमको कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, जब वाटर मॉलिक्यूल की बात आती है तो हमेशा हाइड्रोजन बॉन्डिंग ही वहाँ पर सारे कामों के लिए, ज़्यादातर कामों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो ये कुछ इस प्रकार की हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो है वाटर मॉलिक्यूल के अंदर देखी जाती है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट देखिए, the boiling point of water, ethanol and diethyl ether are hundred पर hundred degree Celsius, seventy eight point five degree Celsius, thirty four point six degree Celsius respectively. The intermolecular forces will be in order. तो सब दोस्तों यहाँ पर देखो अलग अलग तीन प्रकार के जो कंपाउंड्स हैं उनके क्या दे रखे हैं, बीपी यानी कि बॉइलिंग पॉइंट दे रखे हैं, और उसके आधार पर वो कह रहा है कि इंटरन्यूक्लियर फोर्सेस किस ऑर्डर में होंगे। तो फ्रेंड्स आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए कि जो सबसे ज़्यादा इंटरमोलिकुलर फोर्सेज हैं वो किस में होंगे, जिसके अंदर क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग किस में होती है, वाटर के अंदर। तो इसका मतलब वाटर जो है वो पहले नंबर पर आना चाहिए, फिर उसके बाद ऑब्वियसली इथेनॉल आएगा कि उसके अंदर भी होता है, फिर डाई इथाइल ईथर तीसरे नंबर पर। तो यही यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए अगला question, Association of molecule in water is due to, तो वाटर में जो है वो मॉलिक्यूल का एसोसिएशन होता है किसी कारण से, covalent bonding, hydrogen bonding, ionic bonding या वांडरवाल बॉन्डिंग। तो यहाँ पर बात हो रही है association of molecule in water, तो वाटर के अंदर एसोसिएशन होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण। I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे जो भी चीज़ें मैं बता रहा हूँ, ठीक है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है when a neutral atom is converted to cation there is, तो ये कई बार बता रखा है कि जब न्यूट्रल एटम कटायन के अंदर कन्वर्ट होता है तो उसका जो है वो साइज़ क्या होता है, डिक्रीज होता है, क्योंकि कटायन में जो है इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा तो डिक्रीज इन साइज होगा, तो सी यहाँ पर राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए, which of the hybridization of carbon atom in methane, तो ये बहुत आसान है, मीथेन यानी कि C H four, C H four, तो सी एच फोर के अंदर जो है चार आपके ये बॉन्ड दिख रहे हैं आपको, तो चार बॉन्ड यानी कि एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है, तो ये बात याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये सी यहाँ पर राइट आंसर है। कुछ इस प्रकार की टेबल होती है दोस्तों, दो बॉन्ड यानी एस पी, तीन बॉन्ड एस पी टू, चार बॉन्ड एस पी थ्री, पाँच bond S P three D two, छः bond S P three D two, outer में भी होता है, D two S P three inner के लिए होता है, सात bond S P three D three, ठीक है, तो यहीं तक आपको यूज होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है which of the following is a linear molecule, इनमें से कौन सा एक रेखीय मॉलिक्यूल है। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कार्बन डाई जो ऑक्साइड है उसका मॉलिक्यूल रेखीय होता है, इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए, ये कुछ इस प्रकार के स्ट्रक्चर होते हैं दोस्तों, ये कार्बन डाइऑक्साइड के लीनियर दिख रहा होगा आपको। बाकी तो ये आपके बेंट शेप है वाटर का, ये पहले ही हमने देख लिया। एसओ एसओ टू में भी वैसी है और एच टू एस में भी, दोनों इन तीनों के भी शेप आपके स्ट्रक्चर हैं। नेक्स्ट देखिए, nitrogen molecule has, nitrogen molecule के अंदर होता है, तो नाइट्रोजन मॉलिक्यूल का जो है आपने स्ट्रक्चर बना के देखा ही होगा, तो क्या होता है एन ट्रिपल बॉन्ड एन, तो एन ट्रिपल बॉन्ड, तो जब दो मॉलिक्यूल के बीच में एक ट्रिपल बॉन्ड होता है इसका मतलब क्या होगा, एक सिग्मा और दो पाई, यही तो होता है इसका मतलब। तो एक सिग्मा दो पाई, तो किस में दिख रहा है आपको एक सिग्मा दो पाई, एक सिग्मा दो पाई आपको दिख रहा है ऑप्शन सी के अंदर, तो राइट आंसर यही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट देखिए, which has a minimum bond angle, तो देखिए S two S H two O है आपके पास, एच टू एस है, एन एच थ्री है और सी एच फोर है। तो एच टू ओ के अंदर हमने देखा है जब हमने थ्योरी करी थी, तो जो वाटर मॉलिक्यूल है वो बेसिकली बेंट शेप जो है स्ट्रक्चर ले लेता है दोस्तों, और बेंट शेप होने के कारण उसकी जो बॉन्ड एंगल है उसमें भी कुछ गिरावट आती है, और वो कितना हो जाता है 104 डिग्री के आसपास हो जाता है, चार डिग्री, हाँ एक वन मतलब लगभग 104 डिग्री मान लीजिए। फिर उसके बाद अगर हम एच टू एस की बात करें तो उसके अंदर भी क्योंकि इसी प्रकार का बेंट शेप मॉलिक्यूल, अरे यार क्या हो गया, तो दोस्तों एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हम बात कर रहे थे इसकी, ठीक है। फिर आपके पास दूसरा है एस ओ टू, तीसरा है कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड का तो हमने देख लिया, लीनियर ज्योमेट्री 180 डिग्री का एंगल होगा, तो ये नहीं होगा। हाँ तो यही होगा, सॉरी आपके पास नहीं नहीं नहीं, ये तो हमने कर लिया था ना। नेक्स्ट वाला देख रहे थे हम तो, हम तो ये वाला क्वेश्चन देख रहे थे कि मिनिमम जो है वो बॉन्ड एंगल किसके अंदर है। फिर एच टू एस है दूसरा, तीसरा है एन एच थ्री, तो एन एच थ्री के अंदर भी लोन पेयर है एन के ऊपर, तो इसका बॉन्ड एंगल भी कम हो जाएगा। और सी एच फोर, तो सी एच फोर जो है आपके, आपने देखा है कि कार्बन के <clears throat> जो चार हैं कुछ इस प्रकार से बॉन्ड होते हैं, तो ये टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री बना देता है, और टेट्राहेड्रल यानी कि 109 डिग्री का एंगल, तो इसका मतलब ये भी नहीं है। तो बचा कौन फिर इसमें, एच टू एस ही बच रहा है। तो एच टू एस जो है अगर हम बात करें तो इसमें आपका 90 डिग्री का जो है दोस्तों बॉन्ड एंगल होता है, सबसे कम इसी के अंदर होता है। तो ये बात याद रखना, ये एच टू एस में 90 डिग्री होता है, एच टू ओ में जो है 104 डिग्री होता है आपका। एन एच थ्री जो है अमोनिया का जो मॉलिक्यूल है उसमें भी आपका ड्यू टू लोन पेयर घट जाता है, 109 से कम होकर 106 हो जाता है। और सी एच फोर जो है आपका क्योंकि टेट्राहेड्रल नॉर्मल ज्योमेट्री बनाता है तो 109 डिग्री दिखाता है, ठीक है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए, which of the following ions is colourless. Colourless कौन सा होगा? तो दोस्तों आयंस में बेसिकली कलर क्यों होते हैं, आपने uh, अभी तो हमने डी ब्लॉक पढ़ा ही नहीं। डी ब्लॉक के अंदर आप देखेंगे डी डी ट्रांजिशन, तो डी डी ट्रांजिशन में आप देखेंगे कि किस प्रकार से डी और डी के बीच में जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन होता है तब जो है वो आपका इलेक्ट्रॉन को एब्जॉर्ब करते हुए एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं, और जब वापस जो है रिलीज़ करते हुए नीचे आते हैं तो वो कलर को जो है शो करते हैं। तो बेसिकली इसमें आपको अगर हम इसका सबका जो है अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बना के देखें तो आप कॉपर का बना के देखिए, कॉपर क्या होता है, 29 होता है ना। अगर 29 में आपका नॉर्मली जो है क्या होगा, थ्री डी में लास्ट में टेन जाता है, फोर एस में वन जाता है, तभी तो 29 हुआ है ना। अब अगर दोस्तों ऐसा हो जाए कि एस में से एक इलेक्ट्रॉन निकल जाए तो कॉपर पॉजिटिव हो गया, तो ये जो बाकी के टेन एलिमेंट्स थ्री डी के अंदर हैं तो वो अपने आप को क्या कर लेंगे, स्टेबल कर लेंगे, क्योंकि वो अपोजिट स्पिन है सारे और भरे हुए हैं, तो वो कभी भी जो है वो कलर शो नहीं करेंगे, तो इसलिए सी you positive यहाँ पर कलरलेस होगा, ठीक है, ये बात याद, याद रखना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है which among the following contains both covalent and ionic bonds. तो सी सी एल फोर है आपके पास, तो इसमें तो सारे कोवेलेंट होते हैं, सी ए सी एल टू तो कोवेलेंट होते हैं सारे, N H four C L तो देख देखो दोस्तों ध्यान से, N H four C L में एन एच फोर पॉजिटिव तो हुआ और फिर सी एल नेगेटिव भी हो गया, तो आपके पास आयनिक बॉन्ड हो गए। अब लेकिन एन के के साथ जो ये एच के चार बॉन्ड जुड़े हुए हैं ये किससे होंगे, कोवेलेंट से जुड़े होंगे, तो इसका मतलब यही एक ऐसा मॉलिक्यूल है इसमें जिसमें कि बेसिकली दोनों ही टाइप की चीज़ें हैं, आयनिक और कोवेलेंट दोनों ही, ठीक है। आगे बढ़िए नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित विच ऑफ द फॉलोइंग है आइडेंटिकल बॉन्ड ऑर्डर। तो बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए कुछ नहीं करना है, सारे जो है इनका जो है आपको नंबर लिख देना है, इलेक्ट्रॉनिक नंबर, और उसका एमओटी के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है। जैसे कि अगर हम सी एन की बात करें तो सी एन यानी कि कार्बन में बारह हो गए और नाइट्रोजन में सात होते हैं, लेकिन एक नेगेटिव है तो आठ हो गया, तो टोटल यहाँ, यहाँ पर चौदह इलेक्ट्रॉन हो गए, है ना। ऐसे ही अगर हम ओ टू नेगेटिव की बात करें तो ओ टू में ऑक्सीजन में कितना होते हैं, सोलह होते हैं, आठ और सोलह, और यहाँ पर टू नेगेटिव है तो अट्ठारह हो गए, है ना। फिर आपके पास एन ओ, तो एन नाइट्रोजन में सात होते हैं और ऑक्सीजन क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव है ये, सॉरी यहाँ पर, ठीक है, तो ओ पॉजिटिव तो एक कम हो जाएगा, तो इसमें चौदह हो गए। तो बस आपको दिख रहा है ये चौदह ये चौदह, तो दोनों में चौदह हैं, तो जब चौदह चौदह हैं तो दोनों में एक जैसा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा और एक जैसा होगा तो इसका मतलब बॉन्ड ऑर्डर इसी में आपका जो है लगभग इक्वल होगा, ठीक है। तो इसीलिए ए और सी यहाँ पर राइट आंसर किस में दिख रहा है आपको, ए में दिख रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको बता रखा है मैंने, एमओटी के हिसाब से लिखना होता है। Hydrogen bonding is maximum in, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग मैक्सिमम किस में होती है, आपका अल्कोहल में होती है। अल्कोहल कौन सा है इसमें, इथेनॉल है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, which of the following alcohol is expected minimum boiling point, one butanol, two butanol, one pentanol और टू मिथाइल टू ब्यूटेनॉल। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात हो रही है मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट, सबसे कम जो है आपका बॉइलिंग पॉइंट किस में होगा, समझ गए। तो फ्रेंड्स क्या होगा कि जो आपका नॉर्मल जो लंबी चेन के अंदर जो ऑक्सीजन ओ एच जुड़ा होगा, ठीक है, तो उसमें से ये निकालना जो है वो बहुत आसान होगा। जो ये साइड में टू ब्यूटेनॉल वाला दिख रहा है आपको, सेकंड वाला, इसके अंदर तो सेकंड नंबर पर जो है ये आपके ब्रांच एरिया में आपका ओ एच नेगेटिव जुड़ा जुड़ा होगा, जो कि एक तरह से इलेक्ट्रॉन किसके तरह काम करेगा, ये आपका एक प्रकार का इलेक्ट्रॉन को लेने वाला ग्रुप देने वाला, sorry positive plus I effect जो है वो शो करेगा, है ना। प्लस आई, प्लस आई यानी कि प्लस इंडक्टिव इफेक्ट शो करेगा। और इस कारण से दोस्तों यहाँ पर इस मॉलिक्यूल का जो स्ट्रक्चर है वो थोड़ा और जो है वो सघन हो जाएगा। और इसका नहीं नहीं इसके अंदर जो है क्योंकि पॉजिटिव आई दे, देने के कारण जो अपना जो इलेक्ट्रॉन है ये देना चाहेगा, जो ओ OH है ब्रांच वाला वो अंदर को देना चाहेगा इलेक्ट्रॉन, यानी कि अंदर के स्ट्रक्चर के अंदर जो है वो इलेक्ट्रॉन को बढ़ा देगा और अपने जो ओ OH है उसमें से एच को आसानी से निकालवा निकलवा देगा। तो फ्रेंड्स इसका मतलब बॉय इसका जो एक्स क्वथनांक है यानी कि बॉइलिंग पॉइंट है वो कम हो जाएगा, तो इसीलिए बी यहाँ पर राइट आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट देखिए, आ, अगला क्वेश्चन है कुछ इस प्रकार से, ये ऑर्गेनिक का क्वेश्चन है, which reagent the reagent which with which both acetaldehyde and acetone react easily. तो ये आपका ग्रिग्नार्ड रिएजेंट होता है, ये हम ऑर्गेनिक के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, both ionic and covalent bond are present in. तो आयनिक और कोवेलेंट दोनों ही बॉन्ड जो हैं किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं दोस्तों, तो ये अभी अभी हमने देख लिया है वैसे तो फिलहाल अब आप समझ ही होंगे कि किस प्रकार से इसको देखना है। अगर हम इसमें बात करें तो आपका एन ए ओ एच जो है इसमें, क्योंकि एन ए पॉजिटिव होगा, ओ एच नेगेटिव होगा, और ओ और एच के बीच में जो है अगेन कोवेलेंट, तो दोनों इसी में दिख रहे हैं मुझे, बाकी तो किसमें नहीं दिख रहे हैं। आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए, अगला है heterolysis of carbon chloride bond produce. तो हेट्रोलाइसिस यानी कि आपका एक तो होता है होमोलाइटिक विखंडन, जिसमें कि फ्री रेडिकल बनते हैं, जैसे एच टू एच टू टूटेगा अगर होमोलाइटिक विखंडन से तो क्या होगा, एक यहाँ पर जाएगा एक इधर जाएगा, तो ये दो जो है आपके फ्री रेडिकल बन जाएंगे, है ना। लेकिन अगर हेट्रोलाइटिक से टूटेगा तो एक जो है वो पॉजिटिव बनेगा एंड, और दूसरा क्या बनेगा, नेगेटिव बनेगा, जैसे एच सी एल के अंदर। तो बेसिकली आपके पास क्या बन जाएगा, एक कैटायन और एक एनायन बनेगा, यही यहाँ पर राइट आंसर, ठीक है। वो कह रहा है हेट्रोलाइसिस, तो यानी हेट्रोलाइटिक डिफ्यूजन की बात कर रहा है वो, किसकी, कार्बन क्लोरीन बॉन्ड की, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ये कुछ इस प्रकार से दोस्तों, यहाँ पर ये कार्बन क्लोरीन बॉन्ड है, इसका हेट्रोलाइटिक डिफ्यूजन हुआ और ये एक कार्बन का पॉजिटिव कैटायन बना और सी एल का नेगेटिव कैटायन बना। नेक्स्ट देखिए, all bonds in benzene are equal to, तो जितने भी बॉन्ड होते हैं बेंजीन के अंदर वो क्या होते हैं, बेंजीन के स्ट्रक्चर के अंदर हम बात करें तो वो एक जैसे ही होते हैं, किसके कारण से, रेजोनेंस के अंदर के पूरा जो डबल बॉन्ड है वो रिंग के ऊपर लोकलाइज होता है, चार्ज घूमता रहता है, ठीक है। इस प्रकार से आप देखें, आगे हम ऑर्गेनिक में ये बात करने ही वाले हैं। N H three and B F three form an adduct readily because they form. तो एन एच थ्री और बी एफ थ्री की अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें दोस्तों, तो एन एच थ्री के जो मॉलिक्यूल होता है वो क्या करता है, ये एन एच थ्री है, तो इसमें आपका दो, आपका एक जो है सिंगल जो है वो लोन पेयर है, ये आसानी से बी को दे देगा, और जिसके कारण से ये दोनों ही आपका एडक्ट की फॉर्म में यानी कि एक योग की फॉर्म में जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार का कंपाउंड बनाते हैं ये, कुछ इस प्रकार से, ध्यान से देखिए इसको, यहाँ पर इस स्ट्रक्चर को देखिए, इस प्रकार से ये इसने ये पेयर इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करा और यहाँ पर एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन गया, इस फॉर्म में ये रहना पसंद करते हैं। नेक्स्ट देखिए, which of the following combination is best explain by the coordinate covalent bond. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, अगर हम बात करें कि किसके अंदर कोऑर्डिनेट और कोवेलेंट बॉन्ड है, तो अगर हम बात करें H three O, H three O का जो है आपने स्ट्रक्चर देखा है एच थ्री ओ पॉजिटिव का, तो यहाँ पर एच पॉजिटिव है और ये एच टू ओ है। तो अगर ध्यान से देखें तो ये एच पॉजिटिव जो है ये यहाँ पर ये ओ, ओ एच टू, ये एच टू ओ का मॉलिक्यूल है और ये एच पॉजिटिव है। यहाँ पर इस पर जो है लोन पेयर होगा, ये लोन पेयर इसको आसानी से दे सकता है। जब ये लोन पेयर दे देगा तो इसका मतलब यहाँ पर कुछ इस प्रकार का साइन आएगा और ये यहाँ पर जुड़ जाएगा इस साइन से, तो यहाँ पर एच ये बन जाएगा finally H three O positive. तो इसमें ये किए तो ये जो बॉन्ड बना ये आपका कोऑर्डिनेट बन गया, ये बाकी के दो जो थे वो क्या थे, कोवेलेंट थे। तो दोनों ही चीज़ें इसमें देखने को मिल रही है। वही वो कह रहा है कि कॉम्बिनेशन किस में है, तो कॉम्बिनेशन आपको इसी वाले में है डी के अंदर, ठीक है। कुछ इस प्रकार से होगा दोस्तों। यहाँ पर देखिए आप एच पॉजिटिव जो है इस पर जो है लोन पेयर शिफ्ट होंगे और ये यहाँ पर जुड़ जाएगा कोऑर्डिनेट बॉन्ड के माध्यम से, और यहाँ पर इसीलिए इस स्ट्रक्चर को हमने देखा है। नेक्स्ट देखिए, element X is strongly electropositive and element Y is strongly electronegative, both are univalent, the compound formed would be. तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर है वो ऑप्शन फर्स्ट होगा। तो ये आप समझ गए हैं, इलेक्ट्रो पॉजिटिव इलेक्ट्रोनेगेटिव जो जुड़ेंगे तो एक्स वाई टाइप का एलिमेंट बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, most favourable condition for electrovalency are. तो इलेक्ट्रोवैलेंसी के लिए सबसे फेवरेबल कंडीशन कौन सी है? तो आपके पास जो पहला है उसमें कह रहा है कि low charge on ion, large cation and small anion. दूसरा है high charge on anion, ions, small cation and large anion. तीसरा है आपके पास high charge, high charge on anion ions, large cation and small anion. तो बस यही हो गया, लार्ज कैटायन की बात हो गई। तो यही मैंने आपको बताया था कि यही चीज़ सबसे मैटर करती है पोलराइजेशन पावर को दिखाने के लिए, ठीक है। और वो तब वो उसी के बेसिस पर आपके बॉन्डिंग की जो आपकी कोवैलेंसी है उसको देखा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, in a crystal cations and anions are held together. तो ये दोनों आपस में किसके माध्यम से जुड़े होते हैं? तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के माध्यम से जुड़े होते हैं। आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए, the value of bond order in H E two positive. तो कैसे निकालेंगे दोस्तों बॉन्ड ऑर्डर? मेरे ख्याल से ये आपको आना चाहिए अब तक बॉन्ड ऑर्डर निकालना। एच ई यानी कि हीलियम, हीलियम में टोटल चार होते हैं एच ई टू में, और पॉजिटिव है तो एक कम हो जाएगा माइनस वन, तो तीन आपके पास टोटल आपके इलेक्ट्रॉन होंगे। आप तीन को कैसे व्यवस्थित करेंगे? आप सिग्मा वन एस में आपका दो हो जाएगा और सिग्मा एन टी वन में आपका वन है ना। अगर sigma N T one S के अंदर देखिए तो इनको आप एनर्जी लेवल डायग्राम के ऊपर दिखा देंगे। तो बॉन्डिंग आपके पास टोटल कितने हो गए? दो, एंटी बॉन्डिंग एक और अपॉन में दो करते हैं, दो में से एक गया एक, एक बटे दो, तो इसका मतलब बॉन्ड ऑर्डर कितने निकल के आ गया? हाफ निकल के आ गया। तो हाफ किस में दिख रहा है? ऑप्शन सी में, ठीक है। तो I hope आप बॉन्ड ऑर्डर निकाल लोगे। आप चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट।
द डिबाई, ये क्वेश्चन दोस्तों वही वाला है जो पुराना मैंने करवाया था, आयनिक करेक्टर निकालने वाला। ऊपरी जो है आपका ऑब्जर्व वैल्यू म्यू की और नीचे जो है थियोरेटिकल रखते हैं और उसके बाद आप परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर को निकालते हैं इंटू हंड्रेड करके। तो ये बताने की ज़रूरत नहीं है, पहले हमने डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट देखिए, the compound having small bond angle, ये भी हमने पहले डिस्कस किया है कि एच टू एस जो है उसके अंदर नाइन्टी डिग्री का एंगल होता है जो सबसे कम होता है, बाकी में सबसे ज़्यादा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, N S three has a much higher boiling point than P H three because of, तो एन एस थ्री का जो है सबसे जो क्वथनांक वो पी एच थ्री से अधिक होता है, क्यों? तो ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। जो एन एस थ्री है वो आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करेगा और इसके कारण से उसका जो क्वथनांक है वो इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी। तो फ्रेंड्स इत, इस, इतना है इस टेस्ट के अंदर और हमने बहुत सारे क्वेश्चंस देखे। आई होप आप लोगों को टेस्ट ठीक लगा होगा और जल्दी मिलूंगा आपके पास एक और नए टेस्ट के साथ। Thank you so much, good night.